Hello friends, welcome to my channel Stories of India और मैं हूँ प्रीति। वैसे मैं अपने वीडियोस में इंडिया की जगह जगह की इंफॉर्मेशन आप लोगों को देती हूँ। आज जिस जगह की इंफॉर्मेशन मैं आपको देने वाली हूँ वो है रिक। तो चलिए शुरू करते हैं रिक के बारे में। रिक ये एक विलेज है और ये एक माउंटेन मतलब पहाड़ी टूरिस्ट स्पॉट है जो हमारे इंडिया के मिजोरम के जो कैपिटल है आइजवाल उससे 29 किलोमीटर दूर है। और इसका जो एलिवेशन है ये आइजवाल से 1465 मीटर है। और इसलिए इसके आसपास के बहुत सारे जो व्यूज़ है वो वैलीज और हिल्स है और ये व्यूज़ बहुत ही सुंदर है। कभी अगर बहुत क्लियर दिन रहा तो इस यहाँ पे जो रिक हिल है उसके ऊपर से बांग्लादेश की व्यू पूरी की पूरी दिखी जाती है। और ये जो पहाड़ है ये चारों तरफ से बहुत ही मोटी मोटी हरे घासों से और पेड़ और बुशेस मतलब झाड़ों से भरा हुआ है। चलिए जानते हैं ये जो Reiek Village है इसके जियोग्राफिकल कुछ डिटेल्स के बारे में। रिक त्लांग एक क्वेस्टा है। क्वेस्टा मतलब एक ऐसी पहाड़ जिसकी एक तरफ है पूरी खड़ी ढलान और दूसरी तरफ है एकदम जेंटल स्लोप, मतलब बहुत ही स्लोपिंग तरह स्लोप है। एक साइड है पूरी खड़ी ढलान और एक साइड है स्लोपिंग। और ये जो रिक त्लांग है ये टार्शियरी सैंड के सेल ऑल्टरनेशन के इरोशन से क्रिएट हुआ था। चलिए जानते हैं कि ये जो Reiek Village है यहाँ के कुछ कल्चर और यहाँ के गांव के बारे में। ये जो रिक में है एक यहाँ पे एक विशिष्ट मिजो गांव है जिसमें ये जो रिक गांव है एक विशिष्ट मिजो गांव है जिसमें विभिन्न मिजो जनजातियों की विशिष्ट पारंपरिक झोपड़ियाँ, मिजो सरदार का घर, एक स्नातक छात्रावास और एक विधवा का छात्रावास है। और इसको बनाया था पर्यटन विभाग ने और ये अभी भी मेंटेन किया जाता है। यहाँ का जो घर है वो पूरी तरह से फुल्ली फर्निश्ड होता है, मतलब सुसज्जित किया जाता है, जिससे आगंतुक मतलब जो विजिटर्स है उन लोगों को बहादुर जो पर्वतारोही है मतलब जो लोग पहाड़ चढ़ते हैं उन लोगों के गौरवशाली अतीत की झलक मिलती है। आधुनिक विकास के साथ तालमेल रखते हुए मिजो जीवन शैली में हुए बदलाव को दिखाने के लिए पास में कुछ मिजो आधुनिक घर घरों का निर्माण भी किया गया है। और यहाँ के विभाग के पास एक कैफेटेरिया भी है और एक रिजॉर्ट भी है जो अच्छा भोजन और रहने की जगह सबको देती है। यह वार्षिक एक एंथुरियम फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है और ये जो फेस्टिवल होता है ये सितंबर में होता है, लेकिन यहाँ पे जाने के लिए सबसे अच्छा जो टाइम है ना वो अप्रैल है। अप्रैल में यहाँ का वेदर बहुत अच्छा रहता है। चलिए जानते हैं एंथुरियम जो फेस्टिवल मैंने कहा वो एक्चुअली क्या है क्या है। एंथुरियम ना एक टाइप के फ्लावर है जो थाउजेंड से भी ज्यादा स्पीसीज के मिलते हैं और ये मिजोरम में पाया जाता है। इसलिए मिजोरम के जो रिच कस्टम्स और ट्रेडिशन दिखाने के लिए यहाँ पे एंथुरियम एक फेस्टिवल मनाया जाता है।
और ये जो फेस्टिवल होता है ना, वो हर साल मनाया जाता है टूरिस्ट डिपार्टमेंट और the horticulture department of financial support के मदद से, और इसमें काफी सारे पैसे सेंट्रल से आते हैं। और ये जो फेस्टिवल होता है ना, इसका दो पर्पस है। एक तो है कि वहाँ के जो कल्टीवेशन है, मार्केटिंग है, वहाँ के जो फ्लावर्स है, उन लोगों को प्रमोट करना, और दूसरा है मिजोरम में टूरिस्ट लोगों को अट्रैक्ट करना वहाँ के सीनिक ब्यूटी से। ये जो फेस्टिवल है ना, ये एक्चुअली मिजोरम के जो रिच और रिदमिक कल्चर है, डांस है, उनको भी दर्शाता है। यहाँ पे इस फेस्टिवल में होता है और वहाँ पे कुछ मिजोरम के कुछ गेम्स भी इस फेस्टिवल में होता है। इस फेस्टिवल में ना फैशन शो भी किया जाता है। तो ये तो था यहाँ के जो फेस्टिवल्स है उनके बारे में, उनके गांव के बारे में। चलिए आप जानते हैं यहाँ पे कुछ पक्षियां मिलती है, मतलब पहाड़ी जो एनिमल्स पक्षी है वो क्या मिलता है। एक तो ये जो रीक पहाड़ी है ना, इसके जंगल बहुत ही आकर्षक है और यहाँ पे आकर्षक किस्म के एक पहाड़ी पक्षियों का घर भी है। यहाँ पे बहुत सारे पहाड़ी पक्षियां मिल जाते हैं, जिनमें दुर्लभ एक पैराग्रीन बाज मतलब पैराग्रीन फैल्कन भी इसमें शामिल है, वो भी यहाँ पे दिखा जाता है। जिसे एक्चुअली ये जो पैराग्रीन फैल्कन है ना, जिसे कोई ऊंचाई कगर पर बैठा हुआ ये चट्टानों पर झपटा मारते हुए ये आप लोगों को दिख सकता है। शिखर के ठीक ऊपर एक बड़ी शिला है जो एक ऊंची चट्टान के ऊपर से निकली हुई है। पर्यावरण पर्यावरण एवं वन विभाग ने पर्यटकों को रेक के जंगल में ट्रैकिंग से पहले स्थानीय जो समुदाय है, समुदाय को सूचित करने के लिए लोगों को कहा हुआ है। तो लोगों वहाँ पे सूचित करने के बाद ही आप वहाँ पे ट्रैक कर सकते हो। तो ये तो था Reiek Village के, रिक का जो विलेज है उसके बारे में। और मिजोरम के इस विलेज में आप कभी भी घूमने जा सकते हो, बहुत सुंदर विलेज है, जाओ घूम के आओ। और यहाँ पे आप रिसोर्ट्स भी है, मैंने अपने वीडियो में कहा वहाँ पे आप जाके रह सकते हो, या फिर आप आइजवाल में भी रह सकते हो, वहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है। रिक जाने के लिए आपको आइजवाल से काफ़ी सारे प्राइवेट या फिर पब्लिक बसेस वगैरह, कार वगैरह मिल जाएगा। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में। नमस्ते।